नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
बागेश्वर धाम के पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के साईं बाबा पर दिए बयान को लेकर मुंबई पुलिस में शिकायत की गई है। शास्त्री पर धार्मिक भावनाओं को आहत करने का आरोप है। ये शिकायत बांद्रा पुलिस स्टेशन में शिवसेना युवा सेना के नेता और शिरडी साई संस्थान के पूर्व ट्रस्टी राहुल कनाल ने की है। शास्त्री ने शिरडी के साईं बाबा पर जबलपुर में कथा के दौरान कहा था, गीदड़ की खाल पहनकर कोई शेर नहीं बन सकता। जबलपुर में उनकी कथा 25 से 31 मार्च तक बीजेपी विधायक सुशील इंदु तिवारी ने कराई थी। बता दें, 10 दिन पहले राजस्थान पुलिस ने भी शास्त्री पर भड़काऊ बयान देने के आरोप में केस दर्ज किया है। धर्मसभा में उन्होंने लोगों से आह्वान करते हुए कहा था कि राजसमंद किले के कुंभलगढ़ किले में जो 100 हरे झंडे लगे हैं, वहां भगवा झंडा लगवाओ। जबलपुर के पन्नानगर के कथा के दौरान धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री प्रबुद्धजनों से चर्चा कर रहे थे। डॉक्टर शैलेंद्र राजपूत ने उनसे सवाल पूछा, हिंदुस्तान में बहुत साई भक्त हैं, सनातन साई की पूजा को नकारता दिखाई देता है, जबकि साई की पूजा पूरी सनातनी पद्धति से होती है, इस पर प्रकाश डालें। इसके जवाब में शास्त्री ने कहा, हमारे सर्वोच्च गुरु शंकराचार्य ने कभी भी साई बाबा को देवता का स्थान नहीं दिया था। शंकराचार्य हिंदू धर्म के प्रधानमंत्री हैं, इसलिए हर सनातनी को उनकी बात मानना बहुत जरूरी है। कोई भी संत चाहे हमारे धर्म का हो, दूसरे पंथ का, या फिर तुलसीदास और सूरदास ही क्यों ना हो, ये लोग महान संत हो सकते हैं, युग पुरुष हो सकते हैं, लेकिन कोई भी भगवान नहीं हो सकता। लोगों की अपनी निजी आस्थाएं हैं। साईं बाबा संत हो सकते हैं, फकीर हो सकते हैं, भगवान नहीं हो सकते। गीदड़ की खाल पहनकर कोई शेर नहीं बन सकता। आप किसी भी प्रकार का आवरण लगा लो तो वो नहीं होगा। बागेश्वर धाम सरकार अगर मान ले कि हम शंकराचार्य का छत्र लगा लें, सिंहासन लगा लें, हम कह दें कि हाँ भाई शंकराचार्य बैठे हैं, तो क्या हम बन जाएंगे? नहीं बन सकते। साई के प्रति हमारा क्या आदर है, आप इसमें मत पड़ना, ना हमसे पूछना। हम इतना कहते हैं कि जिसकी जैसी और जितनी आस्था है रखनी चाहिए, पर साई भगवान नहीं है, ऐसा हमारे शंकराचार्य कहते हैं। जहाँ तक वैदिक रीति रिवाज से पूजा का सवाल है, तो घर वापसी का तो ये हमारा अभियान है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।